एक साइको ने एक लड़की को बेस्मेंट में बन कर दिया है वो उसके साथ गेम्स खेल रहा है क्या वो लड़की उसे बच पाएगी जो भी चल रहा है इसके पीछे और एक प्लाइनिंग है हेलो फ्रेंड्स, आज की हमारे मुवी वाचिंग, यह 2019 की Korean Thriller मुवी है इस मुवी की situation तो thrilling है ही पर इसका aim भी amazing है explanation स्टार्ट करने से पहले आप सबसे request करना चाहता हो अगर आप कोई वीड़की अच्छा लगता है तो please comment और like ज़रूर कर दीजेगा इससे channel को support मिलता है अब बिना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और एक building का parking lot हम देखते है इसमें एक लेड़की अपनी गाड़ी में बैठती है पर उसके गाड़ी में और कोई था यह सब और कोई कैमेरे में देख रहा था पर यह कौन था यह हमें पता नहीं है इसके बाद हम देखते है कि office का day है हमारे main character का नाम हम Cindy रखेंगे Cindy अपने co worker बेट के साथ काम पर आती है parking lot की security जॉन समालता है जॉन हमारा और एक main character है parking lot में Cindy के हाथों से कुछ चीज़ी गिर गई थी तो इसे उठाने के लिए John उसे help करता है यह first time मिले है पर फिर भी John उसे बहुत सारी बाते करता है वो कहता है कि मैं हमेशा से अकेला था उसे brother और sister नहीं थे उसे लगता था कि उसकी कोई sister हो अगर उसकी sister होती तो उसे वो नूना बुलाता वो Cindy को कहता है कि मैं तुम्हें आज से नूना बुलाऊंगा Cindy को भी यह सब सुनकर अच्छा लगता है जब Cindy ओफिस में थी तब उसे मिलने के लिए उसके boss आते है वो कहता है कि एक work है जो जल्दी से जल्दी तुम्हें खतम करकर मुझे देना पड़ेगा यह जो time है यह Christmas का है Cindy को अपनी बेटी के साथ time spent करना था पर शायद इस work की वज़े से वो कर नहीं पाए की वो इसे टालने की कोशिश करती है पर boss उसे force करता है Cindy को अब ज़्यादा काम करना पड़ेगा तो इसी वज़े से वो बेट पर भी pressure डालती है रात में सब office से चले जाते है तो Cindy को अकेले ही काम करना पड़ता है या उसके साथ उसका boss भी है वो दोनों अकेले थे तो boss Cindy के साथ जबरदस्ती करनी की कोशिश करता है Cindy उसे जड़क कर जल्दी से वहाँ से चली जाती है बिल्डिंग में हम एक पूड़ा security officer देख सकते है पार्किंग के gate पर Cindy फिर से John से मिलती है John कहता है कि तुम बहुत ही hard working हो तुमारा इतना इस बिल्डिंग में कोई भी काम नहीं करता Cindy उसे ज़ादा बात नहीं करती उसे एक drink देखकर वहाँ से चली जाती है अगले दिन जब वह फिर से काम पर आती है तो lift में उसका boss उसके साथ है उसे फिर से उसका work complete करने के लिए बोलता है Cindy कहती है तुम्हें तुम्हारा work मिल जाएगा पर तुम्हें मुझे sorry कहना पड़ेगा बोस कहता है मैं तुम्हें sorry नहीं बोलने वाला Cindy की cover कर बेथ जब break लेने के लिए stairs तक आती है तब वहाँ हम देख सकते है कि John और Cindy का boss यह दोनों बात कर रहे है parking lot में भी एक कुछ बात कर रहे थे यह चल कहा रहा है कि हमें आगे पता चलेगा इसके बाद हम देखते है कि बहुत रात हो जाती है Cindy और बेथ इन दोनों को यही काम करना पड़ता है Cindy को बेथ के लिए बुरा लगता है तो कहती है कि आगे का मैं समाल लूँगी तुम्हें अगर घर जाना होगा तो तुम जा सकती हो बेथ भी बहुत खुशो कर वहाँ से चली जाती है पैरलल में हम देख सकते है कि जान पूरी पार्किंग की कैमेरे सेट करता है सब डोर्स को लॉक कर देता है थोड़ी देर में Cindy भी अपना काम खतम करती है पार्किंग लॉट में उसकी गाड़ी के नीचे ज़रा वाटर था उपर से इलेक्ट्रिसिटी का तार कट गया था जब उसने गाड़ी अनलॉक की तब उसे ज़रा शौक लगा और वो बेहोश हो गए जब उसे होश आता है तो जॉन के ऑफिस में है तो अपने कपड़े देखती है तो वो भी बदल चुके है जॉन कहता है कि वरी मत करो मैंने कुछ भी देखा नहीं तुम्हारे कपड़े गिले हो गए थे इसलिए मैंने उन्हें बदल दिया सिंडी डर कही थी और अपनी गाड़ी की चावी ढून रही थी जॉन भी उसे वो दे देता है वो फिर गाड़ी स्टार्ट करने के कोशिश करती है पर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है जॉन उसके पास आता है और कहता है कि मुझे पता था कि यह स्टार्ट नहीं होगी मैंने एक टो ट्रक को भुला लिया है वो जल्द यहां आ जाएगी तब तक तुम मेरे ओफेस में बेट कर सकती हो सिंडी को उसके शोज नहीं मिल रहे थे तो बेरफोट अपने गाड़े में बेट गई थी जॉन ने अब उसके ड्रेस से मैचिंग शोज लाए हुए है अपने ओफेस में जॉन सिंडी के लिए डिनर सर्व करता है डिनर के लिए कुछ स्वीट भी चाहिए तो उसने एक रैबिट केक लाया है सिंडी एक केक देखकर सप्राइस होती है क्योंकि अपनी बेटी के लिए भी वो यही केक ले जाने वाली थी इसका मतलब है जॉन सिंडी के प्राइवेट लाइफ में भी नज़र रख रहा है सिंडी जॉन से पुछती है कि तुमारे पास मेरे सैस के कपड़े कैसे थे जॉन कहता है कि यह मेरी गर्ट्रेंड के है जो होने वाली है इस सिंडी को बहुती क्रिपी लगता है वो फिर उसके साथ सेल्फी लेना चाहता है सेल्फी लेते वग सिंडी के नेक पर वो हाथ रखता है इससे सिंडी डिस्टाब हो जाती है उसे अभी के अभी यहाँ से जाना है जॉन उसे रुकने के लिए मनाने की कोशिश करता है पर वो नहीं मानती है वो बाहर निकलती है और डोर तक आती है तब सब डोर बन है बेले में और भी कुछ डोर थे जिसे जाकर जॉन बन करकर आता है सिंडी फिर से जॉन के ओफिस तक पहुचती है तो जॉन वहाँ नहीं है वहाँ उसकी डस्बेन पर उसकी नजर जाती है अरलियर पार्किंग लॉट में सिंडी की कुछ चीज़े गिर गई थी इसमें उसकी लिपस्टिक भी थी ये लिपस्टिक जॉन ने समाल कर रखी है सिंडी अपने गार्बेज में भी जो भी चीज़े फेकती है ये सब जॉन के पास है ये सब देखकर वो बहुत डर जाती है जल्दी से पुलिस को कॉल करने की कोशिश करती है पर लाइन भी कटी हुई है ऑफिस में उसे बहुत सारी कीज़ दिख रही है इसमें से एक वो निकाल लेती है सिंडी ने कैमेरे चेक किये तो उसके खुद के घर में भी जॉन ने कैमेरा लगाया हुआ है उसके घर में क्या क्या चलता है ये सब वो देख सकता है वो अब यहाँ से निकल ही रही थी तब ही जॉन वहाँ जाता है जॉन गहता है कि तुमने तो सब कुछ देख लिया सिंडी उसे गिड़िगडाती है कि प्लीज मुझे यहाँ से जाने तो पर जॉन मानता नहीं जॉन सिंडी को अपनी गल्फिंड बनाना चाहता है सिंडी जाने के लिए स्ट्रगल करती है पर जॉन उसके हाथ बान देता है वो कहती है कि प्लीज मुझे मेरी बीटी के पास जाने दो जॉन कहता है अगर तुम अपनी डॉटर को इतना मिस कर रही हो तो उसे मैं यहां लेकर आऊंगा यह जॉन की धंकी थी कि उसकी डॉटर को मार डालेगा अब वो जो भी कहेगा वो सब सिंडी को मानना पड़ेगा वो फिर सिंडी को गाड़ी में बिठाता है उसे कहता है कि मुझे मेलो ड्रामाडिक मुविस पसं है लड़की लड़के को मिसंडेस्टैंड करती है और उसके बाद उसके पีर में पढ़ती है इस तरह की स्टोली लाइन उसे पसं है यानि जॉन को लगता है कि आप सिंडी उसे रिजिस्ट कर रहे है पर बाद में उसके पैर में पढ़ जाएगी अब हम देख सकते हैं कि गाड़ी के सामने सिंडी का बॉस और बेथ ये दोनों हैं जॉन फास्टली गाड़ी चलाता है और इन दोनों को कुचल देने वाला था और गाड़ी स्टॉप कर देता है सिंडी उसे रोकने की बहुत कोशिश करती है पर फिर भी ये गेम वो खिलता रहता है जॉन उसे कहता है ये दोनों तुम्हें बहुत तंग करते थे अब मैं इन दोनों को मार डालने वाला हूँ सिंडी उसे मना करती है, ये मत करो वो फिर एक गेम स्टार्ट करता है वो कहता है, इन दोनों में से एक कोई मरने वाला है अब तुम्हें डिसाइड करना है, कि मैं किसको मारूंगा सिंडी डिसाइड नहीं कर पाती, तो जॉन खुद डिसाइड कर लेता है कि वो बॉस को मारेगा, बेजबॉल की बैट से वो बॉस को मार डालता है बैट अभी भी जिन्दा है, उसे फ्री करता है और कहता है, अगर तुम मुझे फिर से दिखी, तो तुम्हें मैं मार डालूंगा जैसे हमें पता है, कि पूरी पार्किंग बंध है अब वो बैट को हंड करकर मारेगा जॉन जब ये सब कर रहा था, तब इस सिंडी गाड़ी से बाहर निकल कर वहासे भागने लगती है पार्किंग लॉट में सिंडी और बैट फिर से मिलती है बैट बहुत ही डर चुकी है, उसे रखता है कि वो मर जाएगी सिंडी उसे confidence देती है, कहती है हम कभी भी नहीं मरने वाले सिंडी के पास जो चावी थे, ये लेकर वो जल्दी से gate खुलना चाते है पर ये चावी नीचे गिर जाती है, चावी underground चली गए, तो वो उसे rich नहीं कर सकते वेट को फिर सिंडी एक locker में छुपा देती है, वो खुद parking lot में जौन पर नजर रखती है जौन फिर अपने office में आता है, उसके कपड़े खुन से भरे हुए थे, चेंज करकर सब cameras देखता है सिंडी सब cameras से छुपकर lift में पहुचाती है, वो उपर जा रही थी, तब लिफ्ट बंद होती है फिर वो notice करती है कि lift में भी एक camera था, जौन उसे देख रहा था और उसने lift बंद कर दिये जौन सिंडी के पास आकर उसे ले जा सकता है, पर सिंडी एक trick लगाती है लिफ्ट के दर्वाजे में एक चीज फसा देती है, जिससे lift उपर या नीचे कही भी ना जाए जौन उसे कहता है, तुम मेरी feelings को समझती क्यों नहीं, ये इतना hard नहीं होना चाहिए था वो CCTV cameras check कर रहा था, तभी बेट कहा है, ये उसे पता चल गया, वो उसे पकड़ कर ओफिस में लाता है सिंडी से कहता है, अगर तुम बाहर नहीं आई, तो बेट को में मार डालूंगा सिंडी के पास फिर कोई option नहीं था, वो office में आ जाती है, office में आने के बाद वो आप बेट नहीं है जान कहता है, मैंने उसे छोड़ दिया है, वरी मत करो अगर हम देखते हैं, कि सिंडी जान से सही से बात करने लगती है, वो गयती है, कि तुम मुझे like करते हो, तुम मुझे इसे हद कड़े में क्यों बन कर रखा है जिप लीज यहां से बाहर निकालो, तुम चाहते हो कि मैं तुमारे साथ डिनर करो, तो हम कर सकते हैं उसके पेर पर चोट आई थी, जान को देखने के लिए कहती है, जान ये वुन देख रहा था, तभी सिंडी अपनी पर्स में से एक स्प्रे निकालकर उसके आख में डाल देती है ओफिस में एक फिजबॉल भी था, जो उठा कर उसके सर में डालती है, जल्दी से वहां से भाग कर गेट तक पहुँचती है वो पुलिस को कॉल कर रही थी, पर ये पार्किंग है तो उसे रेंच नहीं आती है वो हाथ आगे करकर कॉल लगा भी देती है, पर वो क्या कह रही थी, ये पुलिस सुन ही नहीं पाते उसके हाद से मूबाइल भी फिसल जाता है वो अपना मूबाइल उठाने की फिर से कोशिश कर रही थी तभी उसे कुछ आवाज सुनाए देती है स्ट्रीट में से एक ड्रंक आदमी जा रहा था उसे वो आवाज लगा दिये यह फोन वो उठा लेता है इसके पैरलल में हम देखते हैं जॉन को अब होश आ चुका है सिंडी ने जो भी किया यह देखकर अब वो हर्ट है वो खहता है कि मैं मेलो ड्रामेटिक मूवी बनाना चाहता था पर अब यह मूवी होरर बन जाएगी ड्रंक आदमी सिंडी के पास था उसे समझा रही थी कि प्लीज पुलिस को कॉल करो अचानक से जॉन जब सिंडी की पीछे आता है तो हमें पता चलता है कि आदमी ट्रंक था ही नहीं सिंडी का फोन लेकर वहाँ से हो चला जाता है इस सिंडी से हम कंक्लूड कर सकते हैं में सिर्फ जॉन ही इंक्लूड नहीं है इसमें और भी कुछ लोग है जॉन सिंडी से कहता है कि प्लीज मुझे गुसा मत देलाओ गुसे में तुम्हारे साथ में कुछ भी कर सकता हूँ वो फिर सिंडी को एक गाड़ी के डिक्की में डाल देता है पुलीस को सिंडी का कॉल गया था इसलिए हो चेक करने के लिए वहाँ पहुझ गया सिंडी गाड़ी से आवाज कर सकती है इसलिए जॉन पूरी पार्किंग में म्यूजिक चलाता है यह पुलीस सब चेक करते है सिंडी डिक्की से आवाज कर रही थी पर म्यूजिक में उन्हें कुछ भी सुनाय नहीं दिया पुलीस यहाँ से चले जाने से पहले सिंडी बहुत ट्राय करती है कि वो इस डिक्की से बाहर निकल पाए फाइनली डिक्की खुल जाती है पर उसे लेट हो गया था पुलीस ओल्रीडी वहाँ से चली गई है वो वहाँ से भागने की कुशिश करती है पर जॉन उसे पकड़ लेता है वो अब बहुत गुसा है गयता है कि शायद तुम मेरी गर्डफरेंड नहीं बन सकती वो सिंडी को मार ही डालने वाला था पर ओल्ड सिंडी को बचा लेता है सिंडी को चावी देता है ओल्ड ओफिसर और जॉन इन दोनों में अब फाइट होने लगती है सिंडी भागते भागते गेट तक पहुँचती है वो उसे उपन करने ही वाली थी तभी उसके हाथ से चावी को ये ले लेता है के साथ खेल रहा है, इसमें सिंडी का बॉस भी शामिल है, सिंडी पुछती है, क्या यह सब जोक है, तो बॉस कहता है, तुम्हारे लिए नहीं, हम तुम्हारे साथ ही यह सब कर रहे हैं, यह सुनकर सिंडी चल्दी से वहाँ से भाग जाती है, बॉस को सिंडी के गारी के पास आवाज आती है, वहाँ जाकर वो चेक करता है, तो सिंडी उसके पीछे खड़ी है, आग बुजाने के लिए बिल्लिंग में वाटर पैक थे, जो अब सिंडी के पास है, पानी के फोस से वो बॉस को इंजोर कर देती है, जैसे हमने पहले पे देखा था, कि सिंडी के गाड़ी के उपर वायर शॉट सरकिट है, उसे बॉस गिला हो चुका था, वायर की वज़े से उसे करण लग कर वो भी नीची गिर जाता है, बॉस बेहोस था, जॉन फिर थोड़ी देर में सिक्यूरिटी ओफिसर को मार कर वहाँ पहुचा, उसने बॉस को उठाया, बॉस अब बहु इसे जॉन के ओफिस में आती है, क्योंकि हर डॉर की की उसे ओफिस में है, सिंडी के लेक पर चोट आई थी, उसे खुन बह रहा था, इस खुन को ट्रेस करते हैं, जॉन भी ओफिस में बहुचता है, एक लॉकर के बाहर से उसे लगता है किसके अंदर सिंडी है, वो उपन क खड़ी है, वो उसे चाको मारने की कोशिश करती है, पर फेल हो जाती है, यहां लॉकर के पास हम बेट की डेट बोड़ी भी देख सकते हैं, जॉन ने सिंडी से कहा था कि मैंने बेट को छोड़ दिया है, पर एक्चुल में उसने उसे मार डाला था, अब यह सिंडी को भी म बारने लगता है, वो मर रही थी, पर उसके हाथ में उसका शुरू आ गया, यह जोर से उसने जॉन के सर में मारा, और जॉन भेहुश हो गया, बाहर निकलने के लिए उसने गाड़ी स्टार्ट की, वो निकल नहीं वाली थी, पर जॉन ने अपनी गाड़ी उसकी गाड़ी स सामने आ गया है, जैसे हमने बहुत सारी बॉलिवोड मूवीज में देखा है, कि एक की डारेक्शन में दोनों गाड़ी चलाते हैं, इसी तरीके से ये भी चलाते हैं, लास्ट मुमेंट में गाड़ी का डारेक्शन चेंज करकर इन दोनों का एक्सिडेंट हो जाता है इस एक्सिडेंट में जॉन को कुछ ज़्यादा चोट नहीं आई पर सिंडी अपनी गाड़े में उठ नहीं रही सिंडी के पास हो आता है और उसे गुडबाय खेता है अब वो उसे चाको से मार ही डालने वाला था पर सिगरेट बर्नर से उसने जॉन को चोट लगा दी वो भाग रहीती पर फिर भी जॉन ने उसे जाने नहीं दिया सिंडी ने एक चाको जॉन की पेट में डाला उसने कहा कि अब तुम किसी को भी हट नहीं कर सकते जॉन कहता है कि अभी भी में बच सकता हूँ और भी लोगों को हट कर सकता हूँ अब वो अपना ही चाको लेकर खुद को माय डालता है सिंडी फिर पार्किंग लॉट से बाहर निकल गए अब इस मूवी का ट्विस्ट आता है ये जो सब चल रहा था ये सब रेकॉर्ड हो रहा था जिस डंक आदमी को हमने मूवी में देखा था यही इनका बॉस है ये मूवी अब रेकॉर्ड हो चुकी है पार्किंग लॉट में सब डेड बॉडिस पड़ी हुई है अब ये सब साफ किया जाएगा किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा जब हम मूवी में देखते हैं तो जॉन कहता है कि मुझे मेलोड्रामेटिक मूवी बनानी थी कुछ हॉरर नहीं इसका मतलब अब हमें पता चला है जॉन एक्चुल में सिंडी से पैयर करता था वो उसके साथ गेम्स तो खेल रहा था पर उसे मारना नहीं चाहता था लास्ट में जब उसे पता चला कि सिंडी माने की नहीं तो अपने आपको ही उसने मार डाला जो भी लोग इस गेम के पीछे थे यह सब एविडेंस मिटा देते हैं इनमें डिसकेशन होती है कि सिंडी का क्या किया जाए इनका बॉस कहता है कि इस सिचुएशन को वो समाल सकता है सिंडी अफ्री है पर इस इंसिडेंट के बारे में वो किसी से भी बात नहीं करती है हमें एक इलिगल वेबसाइट दिखाई जाती है जहाँ पर यह मूवी सेल होती है यह जो इंसिडेंट हुआ था विरसे मिलेंगे और एक निमुई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये